हेलो दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre IPT Excel school से आपका स्वागत करता हूं हमारी इस पाइथन क्लासेस में। तो प्रीवियस वीडियो में हमने बात की इफ कंडीशन की, आप बात करेंगे इफ के अंदर मल्टीपल कंडीशन जो कि एंड और और के साथ हम करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक लिया variable a, a equal to हमने किया इनपुट, और इनपुट के अंदर में हम यहाँ पे डाल देते हैं एंटर सेल्स, और थोड़ा सा दूर रहे एंट्री करते समय इसे स्लैश टी कर देते हैं, स्लैश टी मतलब कि टैब। अब यहाँ पे हमने वेरिएबल डिफाइन नहीं किया हुआ है तो हमें यहाँ पे करना पड़ेगा ए इक्वल टू इंट, और इंट के अंदर ए, क्योंकि हमें मैथमेटिकल कैलकुलेशन लेना है, सॉरी लॉजिकल ऑपरेटर लेना है, इसलिए हमने इंट का यूज किया है। अब यहाँ पे करते हैं कि इफ मुझे क्या करना है कि अगर सेल्स अमाउंट ग्रेटर देन 50 हुआ तो 500 का इंसेंटिव देना है, अदरवाइज 100 का इंसेंटिव देना है। तो इफ हमने लिखा A is greater than equal to greater than equal to 50 और यहाँ पे सेमी कॉलर दे के एंटर मारेंगे। और ध्यान रखिएगा अब इसको ऐसे मत कीजिए, पर गलत हो जाएगा, क्योंकि इसको थोड़ा सा पैटर्न देना होता है, ए के नीचे ही होगा कंडीशन, ताकि वो इफ के अंदर में आए, क्योंकि VBA के तरह एंड if या फिर Excel की तरह ब्रैकेट्स नहीं होते ताकि डिफाइन हो जाता है कि यहाँ से यहाँ तक है, वो डिफाइन इसी तरह से सीक्वेंस में होता है। तो यहाँ पे हमने सिंपल सा लिखा कि यहाँ पे k इक्वल टू 500, अब यहाँ पे स्लैश ले आके एल्स मुझे इफ के नीचे देना होगा और इसमें भी कॉलन दे के इसी के नीचे k इक्वल टू 100 करना होगा। अब दो बार एंटर मार के यहाँ आ जाइए ताकि इफ से इसका लिंक टूट जाए, और यहाँ पे हम अपना मैसेज प्रिंट करते हैं कि प्रिंट इन्होंने को हमें कि the I N C is equal to, और मैं यहाँ पे कॉमा के कर देता हूँ ताकि के को कॉल कर लेगा। अब देखिए रिजल्ट जो आएगा 500 आना चाहिए अगर मैं 50 डालता हूँ तो। रन करता हूँ तो रन करके यहाँ देखिए द सेल एंटर और टी डाला, इस कारण से यहाँ पे गैप दिया है, और यहाँ पे हमने कर दिया 50, तो लेस देन इक्वल टू है इसलिए आएगा I N C 500। अगर मैं यहाँ पे इक्वल करता हूँ, यहाँ पे 30 करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ, देखिए 100 आया। अब इसी के अंदर हम छोटी सी चेंजिंग करना चाहते हैं, छोटी सी चेंजिंग ये करना चाहते हैं कि अगर हम चेंजिंग यहाँ ये करना है कि अगर इंसेंटिव जो है 50 टू 80 के बीच में हुआ तो 500 देना है। तो आपको यहीं पे आना है, एंड का बटन लगाना है, एंड, और फिर देना है कि A is less than equal to 80।
less than equal to eighty then हमने क्या किया, यहाँ पे 500 100 दिया। तो अब मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ, रन करते ही पूछता है सेल्स, तो सेल्स में मैंने मान लीजिए यहाँ पे दे दिया 70, एंटर प्रेस किया तो रिजल्ट 500 आया। अगर मैं वापस इसी को रन करता हूँ, अब पूछता है सेल्स, तो सेल्स से मान लीजिए 85 करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपको 100 आया। तो बिटवीन टू कंडीशंस में हमने इसका इस्तेमाल किया, ए ग्रेटर देन 50 और लेस देन 80 में। इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। अब अब बात होता है कि अगर मान लीजिए मुझे इसी आ, का एंड में और थोड़ा सा और कहाँ जा सकते हैं, एंड नहीं अब और के बारे में बात, बात करते हैं। अब इसकी कोडिंग मैंने कट करके नोटपैड में रख लेता हूँ ताकि आप लोग इसका यूज कर सकें। चलिए Excel में रख लेता हूँ। मैं यहाँ पे एक और फाइल बनाता हूँ जिसमें हम यहाँ पे लिखते हैं और डॉट पी वाई। अब यहाँ पे सेम मैं देता हूँ इनपुट, इनपुट के अंदर में यहाँ इनपुट में हम वेरिएबल तो दिए नहीं, हमने यही ले लेते हैं ए इक्वल टू इनपुट, और इनपुट के अंदर में यहाँ पे लिख दिया कि एंटर डे, एंटर डे। अब मुझे यहाँ पे करना है कि अगर सैटरडे संडे हुआ, अगर सैटरडे संडे हुआ तो मुझे आना चाहिए, सैटरडे हुआ तो हाफ डे आना चाहिए, मान लीजिए फिलहाल इतना करना चाहता हूँ, या संडे हो तो ऑफ आना चाहिए। तो if A equal to inverted comma में हमने लिख दिया Sunday, S U N Sunday, और सेमी कोलन देता हूँ और यहाँ लिखता हूँ के इक्वल टू ऑफ, और यहाँ पे हम देते हैं else K equal to open. तो संडे को सिर्फ ओपन होना चाहिए था, बाकी दिन ऑफ, संडे को ऑफ होना चाहिए था, बाकी दिन ओपन होना चाहिए था। फिर यहाँ पे आते हैं, लिखते हैं प्रिंट, और प्रिंट के अंदर में office इज, और यहाँ पे कॉमा हम कर देते हैं अपना के। अब एक बार इसको रन करके देखते हैं। यहाँ पे आ रहा है कि मैं डायरेक्ट इक्वल नहीं, इसमें हमें डबल इक्वल करना पड़ेगा।
एंटर द डे, तो डे में मान लीजिए मैंने डाल दिया एस यू एन संडे, तो ये आ गया office is off, office is off. मैं एक बार यहाँ पे स्लैश टी कर देता हूँ ताकि ऐसा गैप आ जाए, स्लैश गैप आ गया। मैं यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे एम ओ एन मंडे कर देता हूँ, तो यहाँ पे लिखेगा office is open. अब ये तो चलो ठीक है, बट मेरे पास दो कंडीशन होता, जैसे सैटरडे संडे को ऑफ है मेरा, तो यहाँ पे लिखना होगा और, और यहाँ पे देना होगा A double equal to Saturday, और फिर यहाँ पे कॉलन दे दिया हमने। तो और का इस्तेमाल हम इस तरह से करते हैं। अब मैं रन करता हूँ, रन करते पूछता है डे, तो डे में मैंने दे दिया यहाँ पे मान लीजिए सैटरडे, एंटर प्रेस करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पे ये चीज देखना है क्योंकि VBA माइक्रो Programming में जब इफ कंडीशन लगाते हैं तो वहाँ केस सेंसिटिव होता है, तो क्या यहाँ भी केस सेंसिटिव है? तो मैंने यहाँ पे छोटा कर दिया है और रन करके देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे बड़े में सेट, यहाँ पे नीचे बड़े में सैटरडे लिखता हूँ। अब देखता हूँ क्या आना चाहिए। अगर ओपन आया तो बड़े छोटे का फर्क रखेगा, अगर ऑफ आया तो बड़े छोटे का फर्क इसमें नहीं होता है। ओपन आया मतलब कि बड़े छोटे का फर्क होता है। तो अगली वीडियो में बताऊंगा मैं कि अगर आप केस सेंसिटिव को हटाना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं। हालांकि हम लोग VBA programming में इसके लिए यू केस या एल केस का इस्तेमाल करते हैं, Excel में हम लोग अपर या लोअर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या इस्तेमाल होगा हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। तब तक बने रहे मेरे चैनल पे। Thank you.